पार्ती रेसलर विनेश फोगाट पेरिस ओलम्पिक की स्पर्दा से बाहर होने पर एक वक्तविय देना चाहता। पार्ती रेसलर विनेश फोगाट को तई केटेगरी में जादा वजन 100 ग्राम होने की वज़ा से पेरिस ओलम्पिक से बाहर होना पड़ा है। विनेश 50 केजी की केटेगरी में खेल रही थी इस परदा के लिए विनेश का वजन 50 किलोग्राम होना अनिवारे था UWW के नीमों और विनीमों के अनुसार सभी प्रतियोगिताओं के लिए सब्बंदिच स्रेणी के लिए प्रतियक सुबह वजन माप का अयुजन किया जाता है अनुचेद अग्यार के अनुसार यदि कोई एथलीट वजन माप रथम अत्वा दियुती में भाग नहीं लेता है अत्वा असफल हो जाता है तो उसे प्रतियोगिताओं से बहार कर दिया जाता है और बीना किसी रेंग के अंतिमस्थान पर रखा जाता है 7 अगस्ट 2024 को 50 किलो ग्राम महिला कुष्टी के लिए वजन का निर्दा रण 7 बज के 15 मिनिट और 7 बज के 30 मिनिट पेरी समय के अनुसार रेपोचेज और फाइनल में भाग लेने वाले पहलवानों के लिए किया गया था विनेश का वजन 50 किलो 100 ग्राम पाया गया इसलिए विस परदा के लिए अयोग्योगोशित की गई इस मामले को लेकर पार्ती ओलमपिक संग ने आंतराश्टी कुस्ती संग से कड़ा विरोध भी दर्ज किया है नेशनल पार्ती ओलमपिक संग की अध्यक्षा पीटी उशा भी अभी पेरिस में है प्रदान मंद्री जीने स्वयम उसके साथ बातचित करके उचित कारेवाही करने के लिए उचित एक्षन लेने के लिए भी उसको कहा गया है विनेश मंगलवार 6 अगस्ट को तीन मुकाबले जित कर 50 केजी रेस्लिंग ओलमपिक में फाइनल में पहुचने वाली पहली भारती महिला रेस्टर बनी थी सेमी फाइनल में उन्होंने क्यूबा की पहलवाल गुजमान लोपेजी को क्वार्टर फाइनल में उक्रेन की ओक्साना लिवाच और प्री क्वार्टर फाइनल में वर्ल्ड चेंपियन जापान की युई सुसाकी को 3-2 से माद दी थी उन्हें बुद्धवाद 7 अगस्ट की रात करिब 10 बजे गोल्ड मेडल के अमरिकी रैसलर सारा एन हिल्डर ब्रांट से मुकाबला करना था जहां तक उनकी तैयारी है तुँ सहायता का प्रश्ण है पारत सरका ने विनेश फोगाद की उनकी आवश्चक्ता के अनुसार हर संबो सहायता प्रदान की है उनके लिए परसनल स्काप भी नियुक्त किये गए है जो अपने क्षेतर के विशरशग्य है उनके साथ हंगरी के विख्यात कोच ओलेर अकोस और फिजियो अर्श्विनी पार्टी हमेशा रहते है इनको ओलम्पिक के लिए इनके अतिरिक्त व्यक्तिकत सहायक स्टाप जैसे विबिन स्पारिंग पार्टनर्स स्टेंथ और कंडिशनिंग विशरशग्या के लिए वित्ती सहायता प्रदान की गई जिसका वीवरन इस प्रकार है ओलेर अकोच कोच के रुप में उसके साथ थे वेन पैट्रिक लॉंबार्ट स्टेंथ और कंडिशनिंग विशरशग्या अश्मिनी जीवन पाटिर, फिजियो थेरापिस्ट, मयंक सिंग गरिया स्टेंथ और कंडिशनिंग विशरशग्या, शुबम और अर्विंद, स्पारिंग पार्टनर इनको पेरिस ओलंपिक चक्र के लिए कूल सत्तर लाक 45,775 की वित्ती सहायता दी गई है जिसका विवरण इस प्रकार है स्पेन के ग्रेट पिक्स में भाग लेने के लिए वित्ती सहायता साथी 3 जुलाई से 13 जुलाई, 2024 दस दिन तक मेडरीट, स्पेन के आंतराश्टी प्रस्रिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त वित्ती सहायता इसके अलावा फ्रांस के बुलों सुमेर में पूर्व ओलंपिक प्रस्रिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायता की है 2024 आंतराश्टी कुस्ति संग 2 रेकिंग सीरीज में 6 जुन से 9 जुन 2024 4 दिन तक बुड़ापेश्ट हंगरी में भाग लेने के लिए और 10 जुन से 21 जुन 2024 तक टाटा ओलंपिक सेंटर हंगरी में आंतराश्टी प्रस्रिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायता की है तक टाटा ओलंपिक सेंटर हंगरी में 10 जुन से 21 जुन 2024 11 दिन तक आंतराश्टी प्रस्रिक्षन शिवीर में भाग लेने के लिए भी वित्ती सहायता की है 13 जुलाई 2023 से 16 जुलाई 2023 4 दिन तक बुड़ापेश्ट हंगरी में 4 रेंकिंग सीरीज में भाग लेना और 10 से 16 जुलाई 2023 16 दिन तक बुड़ापेश्ट हंगरी में प्रस्रिक्षन शिवीर हेतू इसको वित्ती सहायता की है वेल्मेकेन बुलगेरिया में 10 ग्यारा 2022 से 3 बारा 2022 तक प्रस्रिक्षन के लिए वित्ती सहायता दी है उनके रिहाय प्रकिर्या के लिए आवश्यक उप्तर खरीदने के लिए भी वित्ती सहायता की गई है दो हजार बीस टोक्तो ओलम्पिक चक्र में एक करोट त्यरह लाग अठानवे हजार दोसो चौविश रुप्य का आर्थिक सहयोग उसको किया गया था दोसो चौविश पेरिस ओलम्पिक चक्र में भी टार्गेट ओलम्पिक पॉडियम स्कीम में तेपर लाग 35,746 और वार्शिव ट्रेनिंग अवन्स पर्दा केलेंडर में 17,10,000 कुल मिला के 17,45,75 रुपया हमारे खेलाडी को आर्थिक सहायता करके उसको सक्षम करा गया